15 ऐसे तरीके जिन से आप अपना प्यार पाट्नर को बिना कुछ कहे जता सकते हैं Hello Friends, Love Tips YouTube Channel में आप सभी का स्वागत है हर कोई चाहता है बिना कहे मेरा प्यार सामने वाले को दिखे कैसे दिखेगा दिमाग लगाईए कुछ ऐसी हरकते, कुछ ऐसी body languages करनी होगी कुछ तो ऐसा माहूल बनाना होगा जिसकी वज़़े आप बिना कहे सामने वाले को दिखा सकते, कि आप उनको प्यार करते, उनको पसंद करते तो इसके लिए कुछ तरीके आजमाने होते हैं, टिप्स आजमानी होते हैं इसके लिए आज का वीडियो, यानि कि ये वीडियो बहुत ही खास है, आपको पूरा देखना चाहिए, तो चलिए, 15 जो तरीके वो एक एक करके देख लेते हैं, सबसे पहला तरीका, उनके करीब रहिए, अब आप कहींगे हम तो करीब भी रहते हैं, नहीं, ओफिस, स्कूल, कॉलेज, जहां पर भी हो, उनके कांटेक्ट में हो, तो उनके आसपास रहने की कोशिस करें, उनके क्लोज रहने की कोशिस करें, खाना खाने बैठे तो उनके पास में बैठने की कोशिस करें, कोई भी वक करते वक्त, उनके आसपास रहने की कोशिस करें, ये सबसे पहला त नजर में वो बात नहीं होती जो सामने वाले को देखकर पसंदा जाए तो वो प्यार बरी नजर अपने आप ही आनी चाहिए नहीं तो सामने वाले इनसान को पता चल जाएगा तीसरा है जो है बिना कोई कारण उनके सामने देखकर स्माइल करते रहना चाहिए यानि कि जब भी वह आपके सामने देखे नजर से नजर मिले तब आपके चेहरे पर सबसे पहले स्माइल आने ही चाहिए और वही स्माइल के साथ चाहे कुछ भी ना कए लेकिन अपने चेहरे पर स्माइल रखकर अच्छे एक्सप्रेशन के साथ कुछ ऐसे मुंडी इला के कुछ इशारे कर सकते हैं चौथा है उनके साथ फ्लर्ट करें अब आप करेंगे ये करने जाएंगे तो बात बनने से पहले ही बिगड़ जाएगी आपको पता चल जाएगा उनके साथ बातचीत करते करते कि आपको उनके साथ कैसे बिहेव करना है किस लेवल पे बातचीत करने हैं तो वहाँ पे छोटा मोटा छोटे मोटे लेवल पे आप उनके साथ फ्लर्ट कर सकते हैं उनको भी ऐसा दिला सकते हैं कि कही ना कही आप उनको पसंद करते हैं पाँचवा है उनके लिए क्यूरियस बने उनके अंदर बहुत कुछ ऐसा है जो जानने कि आपके अंदर वो क्यूरियसिटी होनी ही चाहिए यानि कि उनके पास्ट में क्या हुआ था उनके गर में कौन-कौन रहता है, क्या-क्या चीजे वो करते हैं, वो क्या करना चाहते हैं अपनी जिन्दगी में उनको उनके बारे में ज्यादा से ज्यादा पूछेंगे, सामने वाले को वो चीज सबसे ज्यादा पसंदाती है यहाँ पे आपको यह curiosity हर वक्त हर बात में नहीं दिखानी है लेकिन कभी कबार जब वो सामने से बात कर रहे हो तब एक दो सवाल पूछ कर आप उनको उनके बारे में और ज़्यादा जान सकते है छठा है अगर आपके पास उनका number है तो उनको good morning और good night का cute message बेच सकते है यहाँ पे ऐसे उमीद मत रखिये कि सिर्फ good morning और good night कहने के साथ ही वो आपके साथ लंबी बाते करेंगे नहीं सिर्फ इतना कहके छोड़ दीजिए यह भी एक अच्छी बात बन सकती है साथवा है उनको सुने जब भी आप साथ में बैठे हो circle में, group में बैठे हो वो कुछ बोल रहे तो उनकी आखों में देखे इससे क्या होता है सामने वाले को कुछ कहने की इच्छा जादा होती है तो वो दो बाते जादा बोलता है तो उनकी बातों को ध्यान से सुने जैसे पहले हमने देखा कि curiosity उसी के साथ उनकी बातों को सुने, सब कुछ सुने आपके पास चाहे जितना भी बोलने को हो, लेकिन सब कुछ आपको सुनना है इससे उनको भरोसा होगा, कि ये इनसान मेरी सारी बाते सुनता है और जब भी इनसान कुछ बोल देता है, तो वो अंदर से खाली हो जाता है और उनको लगेगा कि वो आपके पास आकर खाली हो सकते है तो ये भी एक बहुत ही बड़ी बात है, प्यार जताने के लिए आठवा है, जब भी वो जॉक्स कहे, तब आपको हसना है जोक्स जाए, जैसा भी हो, कुछ भी हो, लेकिन वो हसने की कुछ बात कही आपको हसना है और एक्टिंग नहीं करनी है, लेकिन सामने वाले को ऐसा तो लगना ही चाहिए कि मैंने कुछ बोला, उस पर लोग हस रहे यानि कि मैं जो समद रहे, सामने वाला भी समद रहे, यह असास उनको दिलाना है और आपके साथ, इससे क्या होगा, वो कनेक्ट कर पाएंगे तो जब भी वो जॉक्स कहे, या तो फिर कोई चीज पर वो हसे तब आपको भी साथ में हस देना है ताकि उनको लगे, कि नहीं, कोई तो है, जो मेरे माइंड लेवल पर सोचता है मेरे थौट्स के साथ रहता है, और वो भी हसता है तो ये भी एक अच्छा तरीका माना जाएगा नौवा तरीका है, उनको कॉंप्लिमेंट देना कॉंप्लिमेंट सिर्फ बातों से नहीं, आप इशारों में भी दे सकते जब भी आपको लगे, कि रेगुलर वो टी-शेट पहनते और आज कुर्ता या कुछ भी अलग पहन किया है तब आपको कॉंप्लिमेंट देना ही देना है इससे क्या होगा, उनके दिमाग में रहेगा कि नहीं, सामने वाला इनसान मुझे नौटिस कर रहा है आज मैंने कुछ नया पहना है, वो उसको भी समझ में आता है तो ये भी एक खास तरीका है उनको ये दिखाने का, कि आप मेरे लिए स्पेशल हो दस्वा तरीका है जब भी उनको मदद की आवश्यक्ता हो तब सबसे पहला हाथ आपका ही आना चाहिए वो चाहे पैसो की हो, कोई काम की हो, या कुछ भी हो कई बार आफिस या स्कूल कॉलेज में क्या होता है लेट नाइट काम चलता है, पार्टिया चलती है सामने से वो रिस्ता बनाने आ सकते है और यही बरुसा आपको नए रिस्ते में ला सकता है और आपके क्रस को आपके पास भी ला सकता है तो जब भी उनको मदद की आवश्यक्ता हो, पहला ता आपका आना चाहिए मैं तो कहता हूँ बिना कहे कई बार आपको मदद करने चाहिए जब आपको लगए कि इनको मदद की जरूरत है 11 जो तरीका है उनके लिए कई बार आप अवेलिबल रहे है कई बार क्यों बोला हर बार रहेंगे तो वो समझेंगे कि आप फ्री है लेकिन कुछ-कुछ बार उनके लिए अवेलिबल रहे उनको भी लगना चाहिए कि नहीं इनसान सिर्फ मुझे टाइम देने आया है बारवा तरीका है उनको ये दिखाए कि आप उनके लिए अच्छे हो अब ये कैसे दिखा सकते हैं एक तो हमने बात कि आप भरोसा बिल्ड अप कर सकते हैं वो जैसे कपले पहनना चाहते हैं यानि कि उनकी जैसी फैसन स्टाइल वैसी आप डेवलप करना शुरू करें यानि कि उनको टी सेट और जीन्स ज्यादा पसंदें तो आप भी वैसा ही कुछ पहनने की कोसिस करो मैच करने की कोसिस करो तो ये भी एक अच्छा तरीका हो सकता है तीरवा तरीका है उनके सामने लॉयल बने रहे यानि कि आपको वफादार है न जब भी वो कुछ कहे जब भी वो कुछ मांगे या तो फिर कहां पे कुछ भी कोई गटना ऐसी होती है और वहां पे उनको कोई ऐसी चीज की आवशकता है तो सबसे पहले आपको वहां पे वफादारी दिखानी है जब भी उन्होंने कुछ भरोसा आप पे रखा हो तो उस भरोसे पर कायम रहना है आख्रिगर पंदरवा तरीका है उनके साथ आपका जैसा भी रिस्ता है उसके बारे में सोशल मीडिया में आप क्यूट सी पोस्ट अपलोड कर सकते है उनको भी पता होगा उनका आपके साथ का रिस्ता कैसा है अगर आज गटना कुछ ऐसी हुई है तो ऐसी गटना के बारे में कोई पोस्ट आप सोशल मीडिया में रख सकते है और वहाँ पे थोड़ी बातचीत हो सकते है और उनको भी लगेगा कि ये इनसान सारी जो अच्छी बाते हमारी वो हाइलाइट कर रहा है तो वैसे आप ये पंदरे तरीकों से सामने वाले को बीना कुछ कहे ये जटा सकते है कि मैं आपको पसंद कर रहा हूँ पंदरे में से कौन सा तरीका आप आज माएंगे मुझे कमेट बॉक्स में बताइए तो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों फ्रेंट वीडियो को देख रहा है सारे जिये भी फ्रेंजा मजुनू लेला जो भी हो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए कोई भी सवाल या सुजा हो तो कमेट बॉक्स में बताइए थैंक दोस्तों नो बैटर लिव बैटर